Stock market और forex market में डिफरेंस क्या है? आप लोग कई बार पूछ चुके हो forex market के एडवांटेजेस क्या हैं, लोग कितना पैसा कमाते हैं। तो आज आपके जो बेसिक सवाल है ना, उनके जवाब आपको मिलने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से। सो इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा। अभी तक आपको ऑलरेडी पता है कि Stock Market वो मार्केट होती है जहां पर हम कंपनीज के शेयर्स को खरीदते हैं और बेचते हैं। Forex Market होती है करेंसीज की मार्केट, जहां पे करेंसीज को खरीदा और बेचा जाता है। अब एडवांटेजेस क्या होती है forex Market की, हम बड़ी जल्दी आपको बताते हैं। सबसे पहले देखिए, अगर आप forex Market के एडवांटेजेस को समझना चाहते हैं तो ये शुरू होती है सबसे पहले forex Market की टाइमिंग के साथ। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो शेयर मार्केट में ट्रेड नहीं कर पाते क्योंकि उनके पास टाइम की थोड़ी सी लिमिटेशन होती है, क्योंकि जो शेयर मार्केट है एक तो वो मंडे टू फ्राइडे आपके लिए खुली है और वो सवा नौ से साढ़े तीन बजे के लिए आपके लिए ओपन है। अब जो forex Market है उसमें डिफरेंस क्या है, वो भी मंडे टू फ्राइडे खुली है बट वो 24 घंटे खुली है, तो 24 इंटू फाइव आपके लिए मार्केट ओपन होती है। अब ये तो हुई पहली चीज। दूसरी चीज क्या है, forex Market के अंदर जो रिस्क लेवल्स हैं वो अलग हैं Stock Market से, डिफरेंट है। यहाँ पे आपको forex Market में आप कम कैपिटल से भी ट्रेड करना शुरू कर सकते हो। उसका रीजन होता है लेवरेज। अभी लेवरेज मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में समझाऊंगा कि लेवरेज का मतलब क्या है। अब यहां पर आप देखिए, आपने अभी तक टेक्निकल एनालिसिस को सीखा है। जब आप forex में ट्रेड करते हैं तो यहाँ पे टेक्निकल्स बहुत अच्छे से काम करते हैं। आप टेक्निकल्स के हिसाब से ट्रेड कर सकते हो, अपनी नॉलेज को भी टेस्ट कर सकते हो। यहाँ पे एक एडवांटेज लोग ये समझते हैं कि forex Market में जो ट्रेडर्स हैं forex Market को इसलिए प्रेफर कर रहे हैं कि यहाँ से वो जल्दी रिटर्न्स हासिल कर सकते हैं अपनी इन्वेस्टमेंट के ऊपर। यहाँ पे जो स्प्रेड्स होते हैं वो कंपैरेटिवली स्मॉल होते हैं। अब ये स्प्रेड्स क्या होते हैं, आपने क्रिप्टो मार्केट में देखा होगा कि आप जब बिटकॉइन को मान लो खरीदते हो या बेचते हो तो आपने डिफरेंस देखा होगा प्राइस का। सेम टाइम पे आप खरीद भी रहे हो बेच भी रहे हो, वहां पे प्राइस का डिफरेंस होता है ना। सिमिलरली डिफरेंस forex में भी होता है, बट ये जो स्प्रेड है ना, बाइंग और सेलिंग का डिफरेंस, ये बहुत कम होता है forex Market में, बहुत ही कम। तो इसकी वजह से यहाँ पे लोग forex Market को प्रेफर करते हैं कि यहाँ पे सेम टाइम में जो स्प्रेड है वो काफी कम है। जो आप ट्रेड करते हो Stock Market के अंदर, वहां पे सेंट्रलाइज्ड एक्सचेंज होते हैं। Forex के अंदर आप ओटीसी के ऊपर ट्रेड करते हो। ओटीसी का मतलब होता है ओवर द काउंटर. पूरे वर्ल्ड के लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं forex Market में सेम टाइमिंग पे, तो यहाँ पे वॉल्यूम बहुत ज्यादा है Stock Market से। सो ये कुछ मेजर बेनिफिट्स हैं। अब जब हम trading की बात करते हैं, forex trading की, तो लोग क्यों प्रेफर करते हैं? जैसे मैंने आपको बताया था, मैं लेवरेज समझाऊंगा आपको। लेवरेज का मतलब क्या है कि अगर आपके पास एक रुपया है तो आप एक रुपए से पांच सौ रुपए का ट्रेड कर सकते हो। तो यहां पे क्या हुआ, आपको five hundred is to one का रेशियो मिल गया लेवरेज में।
अब देयर आर सम ब्रोकर्स जो आपको इससे भी ज़्यादा का लेवरेज प्रोवाइड करते हैं। अब जो आपने यहाँ तक समझी है चीज़ों को, अब इसे एक बार समराइज करते हैं। देखिए forex market में ये करेंसी मार्केट है, ये आपको समझ आ गया, आपको ये समझ आ गया है twenty four into five open है एंड आपको लेवरेज मिल रहा है, आपको लेवरेज trading का बेनिफिट मिलता है। अब ये तो चलिए बेनिफिट्स आपको समझ आ गए, बट जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो मैंने आपको बताई कि forex market में लेवरेज आपके लिए दो धारी तलवार है। इसका मतलब क्या, अगर आपने इसे अपने बेनिफिट में यूज किया तो आपके प्रॉफिट्स बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, बट अगर आपने बिना सीखे ट्रेड किया और आपने गैम्बल किया तो आप लॉस कर लेंगे। सो इन शॉर्ट आज आपने forex market के बारे में समझा है। इसके अलावा हमने एक और वीडियो बनाया हुआ है जिसमें हमने forex market के जो बेसिक्स हैं उन्हें कवर किया हुआ है, जैसे कि पिप्स क्या होते हैं अगर आपको नहीं पता तो वो आप वीडियो देख सकते हैं, आई बटन पे मैं लिंक दे दूंगा, you can watch that video also. Finally अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, सो that उन्हें भी forex market के बारे में नॉलेज मिले। एंड आप इस वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं, मैं फॉलो कीजिए, यूट्यूब पे देख रहे हैं सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए। I will see you in the next video. Till that time you go self made.